सभी किसान मित्रों को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Infotech farming leader में। किसान मित्रों, दिनांक है आज 12 जुलाई 2022, वार मंगलवार, समय हुआ है सुबह की साढ़े नौ। आज हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश की करीब तीनों मंडियों की, उज्जैन, शाजापुर और इंदौर तीनों मंडियों की। तीनों मंडियों में जो है कितनी आमदनी देखने को मिली है, वहीं इंदौर मंडी का कल का क्या रेट निकल कर आया था, इस विषय में हम चर्चा करेंगे। साथ के साथ कल गुरु पूर्णिमा है, तो कल लगभग लगभग मध्य प्रदेश की और मेरे हिसाब से तो पूरे भारत की तमाम मंडियां बंद रहने के आसार हैं। बहुत सारी महाराष्ट्र नासिक की मंडियां जो रहेगी, हो सकता है चालू एक आध मंडियां रहे। तो कल के लिए बहुत महत्वपूर्ण जानकारी थी, मैंने आपको बता दी है। कल बहुत सारी मंडी बंद रहेगी। इंदौर मंडी की जानकारी अभी अवेलेबल नहीं हुई है कि बंद रहेगी या नहीं। शाजापुर मंडी बंद रहेगी, ठीक है। आ, सबसे पहले हम बात करेंगे शाजापुर मंडी में आज कितनी आवक देखने को मिली है प्याज की। शाजापुर मंडी में किसान भाइयों सात से आठ हज़ार पैकेट प्याज है। वहीं लहसुन की अगर बात करें तो एक हज़ार पैकेट। भाव की जानकारी आपको दोपहर में करीब करीब या तो दो बज के तीस मिनट तक मैं जानकारी दूंगा। और बात कर लेते हैं मेरे किसान भाइयों इंदौर मंडी भाव की। इंदौर मंडी की जानकारी आपको सीरियल वाइज देने वाला हूँ। इंदौर मंडी में मेरे किसान भाइयों प्याज की आवक देखने को मिली है आज चालीस हज़ार पैकेट, लहसुन की आवक है बारह हज़ार पैकेट और आलू की आवक है आठ हज़ार पैकेट। सबसे पहले बात करेंगे कल के भाव की प्याज के। कल क्या भाव रहा प्याज का भाव? कल किसान भाइयों पचास रुपये प्रति कुंटल से लगाकर तीन सौ रुपये प्रति कुंटल तक हमारा खादू बिका। खादू कैप्सूल माल तीन सौ से लगा के छः सौ रुपये में बेस्ट बेस्ट क्वालिटी की गोल्टी, छः सौ से आठ सौ में बड़ी क्वालिटी का गोल्टा प्याज, लड्डू प्याज आठ सौ से लगा के साढ़े नौ सौ हज़ार के समथिंग में लड्डू प्याज बिका। हज़ार रुपये से लगा के तेरह सौ रुपये प्रति कुंटल में एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो प्याज है मध्य प्रदेश का वो बिका। वहीं अगर बात करें हम महेश्वर, ओंकारेश्वर, मंडलेश्वर की, खंडवा साइड की, तो खंडवा साइड का जो प्याज है जो इंदौर मंडी में कल बिका तेरह सौ से लगा के साढ़े चौदह सौ रुपये पंद्रह सौ रुपये तक टच हुआ। अब बात करेंगे महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र का जो प्याज आया है इंदौर मंडी में कल वो तेरह सौ से लगा के साढ़े पंद्रह सौ रुपये तक बिका। एक लोट पूरी मंडी में सोलह सौ रुपये टच हुआ था मेरे किसान भाइयों। तो ये तो हो गई प्याज की बात। लहसुन की अगर बात करें तो लहसुन किसान भाइयों सौ रुपये प्रति कुंटल से लगाकर साढ़े तीन हज़ार रुपये प्रति कुंटल चल रही है। लेकिन ज़्यादातर अगर मैं लाट की बात करूं कि जो बल्क में बिकता है तो वो सौ रुपये प्रति कुंटल से लगाकर दो हज़ार प्रति कुंटल तक जा रही है। दस बीस लाट दो हज़ार से पच्चीस सौ, दो चार लाट पच्चीस सौ से तीन हज़ार और एक आध लाट तीन हज़ार से पैंतीस सौ रुपये का चल रहा है इंदौर मंडी में। आलू की अगर बात करें किसान भाई तो आलू में तो हमेशा स्थिरता बनी हुई है, लेकिन अभी तेज़ी देखने को मिली है हमें दो तीन दिन से। करीब करीब अट्ठारह सौ रुपये में बेस्ट क्वालिटी का ज्योति और सोना चिप्स बिक रहा है। एल आर ए टी एल और सुपर सिक्स ये सभी क्वालिटी के आलू आठ सौ से लगा के पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये तक टच हो रहे हैं। वहीं बात करें लाकर अभी मंडी में आ नहीं रहा है, वरना दो हज़ार तक बिक सकता है।
हमारा जो उत्तर प्रदेश का आलू है सैंतीस संतानवे ख्याति, ये बिक रहा है बारह सौ रुपये तक और गुल्ला बिक रहा है नौ सौ रुपये तक मेरे किसान भाइयों। तो ये तो हो गई शाजापुर मंडी की और इंदौर मंडी की जानकारी आवक की और कल के भाव की। अब हम चलते हैं उज्जैन मंडी की तरफ। उज्जैन मंडी में आवक की अगर बात करें तो दस हज़ार पैकेट प्याज की आवक है, आलू की आवक है पाँच सौ पैकेट, वहीं लहसुन की आवक है तीन हज़ार पैकेट। फाइनल भाव आपको दो तीस पे मिलेगा। अब बात करते हैं मेरे किसान भाइयों लासलगांव मंडी की। लासलगांव मंडी में एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है किसान भाइयों आ, उसका जो रेट निकल कर आया है सोलह सौ रुपये से लगा के अट्ठारह सौ रुपये का निकल कर आया है। वहीं अगर बात करें किसान भाइयों लासलगांव में एक्स्ट्रा सुपर प्याज जो है वो चौदह सौ रुपये से लगा के सोलह सौ पचास रुपये बिका है। मीडियम क्वालिटी का जो प्याज है वो एक हज़ार से लगा के साढ़े चौदह सौ रुपये तक बिका है मेरे किसान भाइयों। नासिक की अहमदनगर मंडी, नासिक की अहमदनगर मंडी में किसान भाइयों एक्स्ट्रा सुपर प्याज बिका है पंद्रह सौ रुपये से लगा के सोलह सौ रुपये और एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है वो सोलह सौ से लगा के सत्रह सौ रुपये, सत्रह सौ दस रुपये तक बिका है मेरे किसान भाइयों। नासिक की सटाना मंडी या सतना मंडी कह सकते हैं आप, नासिक की सटाना मंडी में एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है बारह सौ पैंतीस से चौदह सौ पंचानवे रुपये बिका है मेरे किसान भाइयों। वहीं अहमदनगर की संगमनेर मंडी की अगर बात करें तो यहाँ पर एक्सपोर्ट क्वालिटी का प्याज पंद्रह सौ से लगा के अट्ठारह सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल में बिका है मेरे किसान भाइयों। पीपलगांव बसवंत मंडी की बात करेंगे, पीपलगांव बसवंत मंडी एक्सपोर्ट क्वालिटी का प्याज तेरह सौ पचास से सोलह सौ साठ रुपये। वहीं पीपलगांव मंडी की अगर बात करेंगे तो पीपलगांव मंडी में सोलह सौ पचास रुपये से लगा के किसान भाइयों अट्ठारह सौ पचास रुपये तक का रेट निकल कर आया है। वहीं मैसूरू की मंडी की बात करेंगे, मैसूरू कर्नाटक की मंडी है और कर्नाटक में मैसूरू मंडी है। यहाँ पर एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है वो बिका है अट्ठारह सौ रुपये से लगा के उन्नीस सौ रुपये किसान भाइयों। वहीं अगर बात करें कर्नाटक की बीजापुर मंडी में, यहाँ पर एक्सपोर्ट क्वालिटी का प्याज पंद्रह सौ से सत्रह सौ रुपये। वहीं देखा जाए तो जो हमारा महाराष्ट्र का जो प्याज आता है बीजापुर मंडी में, कर्नाटक की बीजापुर मंडी में महाराष्ट्र का प्याज आता है, हमारा इंदौर से आलू जाता है, तो इंदौर का जो आलू गया है बीजापुर मंडी में, बेंगलुरु कर्नाटक बेंगलुरु की जो बीजापुर मंडी में इंदौर का जो आलू गया है मेरे किसान भाइयों दो हज़ार रुपये से लगा के इक्कीस सौ रुपये प्रति क्विंटल बिक रहा है। महाराष्ट्र का जो प्याज है वो दो, दो चार लाख दो हज़ार से बाईस सौ रुपये तक बिका है बीजापुर मंडी में। कहाँ का प्याज है? महाराष्ट्र का। वहीं महाराष्ट्र का जो एक्स्ट्रा सुपर प्याज है वो अट्ठारह सौ से दो हज़ार तक बिका है। और जो है वही जो बेस्ट क्वालिटी का बिग साइज़ का मुक्कल जो प्याज है वो सोलह सौ से अट्ठारह सौ रुपये बिका है। मीडियम क्वालिटी का जो प्याज है वो चौदह सौ रुपये से लगा के साढ़े सोलह सौ रुपये बिका है किसान भाइयों। वहीं अबोड़ा मंडी की बात करेंगे, यहाँ एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज पंद्रह सौ पचास रुपये से लगा के सत्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिक रहा है।
तो ये थी मेरे किसान भाइयों करीब करीब ग्यारह बारह मंडियों की जानकारी जो मैंने अभी आपको अवेलेबल करवाई है। मेरे पास करीबन दस मंडियों के और भाव है, लेकिन आ, सभी छोटी मंडियां हैं और ज़्यादा भाव नहीं है। तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ रुपये तक का रेट है सभी जगह, इसलिए मैंने बताना उचित नहीं समझा, वरना दस से बारह मंडियाँ और है मेरे पास, जैसे चांदवाड़ मंडी, येवला मंडी, देवला मंडी, नंदगांव, बहुत सारी मंडियाँ हैं। इन सभी मंडियों के भाव मैं आपको बताऊंगा, मज़े नहीं आएंगे, फालतू टाइम वेस्ट होगा, क्योंकि बड़ी बड़ी जो मंडियां हैं, नामी मंडियां, उन्हीं के मैं भाव आपको बताता हूं। पुणे मार्केट यार्ड में भी अभी बेस्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है मेरे किसान भाई, वो सत्रह सौ रुपये चल रहा है पुणे मार्केट यार्ड में, और पुणे मंडी में अट्ठारह सौ, उन्नीस सौ, दो हज़ार तक भी टच हो रहा है मेरे किसान भाइयों। सोलापुर मंडी में साढ़े अट्ठारह सौ रुपये, उन्नीस सौ रुपये, दो हज़ार रुपये तक टच होता है प्याज, बेस्ट क्वालिटी का प्याज। इन सभी मंडियों के जो भाव है वो आपको दो दो तीस पे देखने को मिलेंगे, और हो सकता है दो तीस पे अगर देखने को ना मिले तो शाम को साढ़े छः बजे वीडियो आएगा, उसमें आपको देखने को मिलेगा। करीबन दस से बारह मंडियों की जानकारी मैं आपको दूंगा। और शाजापुर, इंदौर और उज्जैन तीनों मंडियों की जानकारी आपको मैं ढाई बजे दो बज के तीस मिनट के जो वीडियो आएगा उस पर दूंगा। साढ़े छः बजे वाले वीडियो में आपको करीबन दस से बारह मंडियों की जानकारी पुनः आपको दी जाएगी मेरे किसान भाइयों। किसान भाइयों, आपको हमारा ये यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिएगा। बिल्कुल सिंपल सा वीडियो बनाया है, ज़्यादा भगदड़ नहीं है, ज़्यादा कुछ बोलना नहीं है। किसान भाइयों, आपका प्यार चाहिए, आपका स्नेह चाहिए, आपके लिए मेहनत करते हैं उसका फल चाहिए, और फल में इसके कुछ ना दें, लाइक कमेंट दें और एक सब्सक्राइब बटन को दबा के उसे ऑल सेलेक्ट कर लें, लाल कलर की घंटी का बटन दबा के, बस इतना सा आशीर्वाद दीजिए। सभी किसान मित्रों का धन्यवाद। सोलह तारीख को बांग्लादेश बॉर्डर खुल जाएगा, और जहां दुबई में हमारे दस कंटेनर जाते थे, अभी बारह से तेरह कंटेनर जाने लगे हैं। मलेशिया से मांग निकल कर आ रही है, मलेशिया भी हमारा प्याज जाने लगा है। और बांग्लादेश हमारा सोलह जुलाई को बॉर्डर खुलेगा, और सोलह जुलाई को ही हमारे बहुत सारी गाड़ियाँ, अभी हमें एक जानकारी और दे दूँ आपको, हमारी मध्य प्रदेश की करीबन पैंतीस गाड़ी लगी हुई है बांग्लादेश बॉर्डर पर, गोल्टा गोल्टी की। शाजापुर मंडी की सात आठ गाड़ियाँ लगी हुई है, शुजालपुर मंडी की पाँच से छः गाड़ियाँ लगी हुई है, बदनावर मंडी की करीबन आठ गाड़ियाँ लगी हुई है मेरे किसान भाइयों। कहाँ पर? बांग्ला मेहंदीपुर बॉर्डर पर, यानी कि बांग्लादेश बॉर्डर पर। यानी अभी लगी नहीं है, जा रही है धीरे धीरे वहाँ पहुँचेगी और उसके बाद ही अंदर प्रवेश उन्हें मिलेगा। आज कितनी है? बारह तारीख है आज। तो मेरे किसान भाइयों करीब करीब उनका चलें कि तेरह तारीख को सभी गाड़ियाँ लग जाएगी वहाँ, और सोलह को बॉर्डर खुल रहा है। तो सोलह तारीख को कन्फर्म हो गया है बांग्लादेश बॉर्डर खुलने का मेरे किसान भाइयों। जैसे ही बांग्लादेश बॉर्डर खुलता है, हमारा जो गोल्टा गोल्टी है उसमें कहीं ना कहीं तेज़ी देखने को मिलेगी और किसान के जो चेहरे हैं वो वापस से खिलखिला उठेंगे। अभी जो आ, मंडियों में गोल्टी का जो है लेवाली बिल्कुल नहीं है। पचास रुपये प्रति कट्टे से लगाकर सौ डेढ़ सौ रुपये प्रति कट्टे के हिसाब से बारीक गोल्टियाँ जा रही है, तो ये तो गलत है। हाँ, ये ठीक है कि बड़ी गोल्टी जो है वो तीन सौ से छः सौ, पाँच सौ, छः सौ रुपये के बीच में बिक रही है, लेकिन छोटी गोल्टियों का क्या, वो तो बहुत ज़्यादा हल्के में जा रही है। तो जैसे ही बांग्लादेश बॉर्डर खुलता है तो बड़ी क्वालिटी की गोल्टी और गोल्टा प्याज जो है उसका रेट बहुत शानदार आएगा, ये बाहर चला जाएगा और बच्चे की बारीक गोल्टियाँ और खादू तो वो लोकल मार्केट में अच्छे भाव में सप्लाई हो जाएगी। बड़ा प्याज है तो वो Dubai, Malaysia, Singapore, South America और हमारा जितने भी अमीरात देश हैं, ये अरब कंट्री जितनी भी हैं, इनमें जैसे अभी दुबई तो जा ही रहा है, जितने भी अमीरात कंट्रियां हैं इन सभी में अगर जाने लगेगा माल, और रशिया है बहुत बड़ा देश है, वहाँ पे भी जाने लगेगा, बड़ी क्वालिटी का जो प्याज है वो जाएगा, तो हंड्रेड परसेंट कहीं ना कहीं हमें फ़ायदा आने वाले समय में देखने को मिलेगा। तो बांग्लादेश बॉर्डर तो सोलह को खुल रहा है, रसिया प्याज कब तक भेजा जा रहा है इसकी जानकारी अभी नहीं है, आ, किसी के पास भी नहीं है, भारत दिघोले जी के पास भी नहीं है। उनसे मैंने बात की थी इस विषय में, उन्होंने बोला कि इस विषय में मैं कंफर्म नहीं हूँ। और कल गुरु पूर्णिमा है, तो गुरु पूर्णिमा की आप सभी को अभी से मैं बधाई देता हूँ। आपको हमारा यह वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। सभी किसान मित्रों का धन्यवाद। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।